सपने में सतुर्मूर्ट या ओस्ट्रिस को देखना बहुती कीमती बातों की ओर इशारा करता है जिनको सपने में ओस्ट्रिस की विबिन अवस्थाओं के मार्थ्यन से सही से समझा जा सकता है जैसे अगर कोई सपने में किसी ओस्ट्रिस को देखता है तो यह सपना जीवन में आने वाली उन बाधाव की ओर संकेत करता है जो किसी दूसरे वैक्ति के कारण आपके सामने आएगी इसलिए आपको फालतु लोगों से दूर रहने की जेतावनी यह सपना देने का काम करता है और अगर कोई सपने में किसी मरे हुए ओस्ट्रिच को देखता है तो यह सपना भी कुछ जादा अच्छा नहीं माना जाता और बहुत सी छोटी छोटी परिसानियों का लाइफ में आने की ओर संकेत करता है जिन से बचने के लिए आपको अपने विवेक का ही सहारा लेना होगा तभी आप इन सभी चिनताओं से खुद को बचा पाएंगे और अगर कोई सपने में किसी ओस्ट्रिच को खुद ही मार देता है तो तभी यह सपना बहुत ही जादा अच्छा माना जाता है जो की जीवन में एक नई सुरुवात की और संकीत करता है जिसमें आपकी बार आपकी परस्नेल्टी में पोजिटिविटी कुद ज़्यादा ही होगी और अगर कोई सपने में बहुत से ओस्ट्रिच को कहीं पर देखता है या अपनी और आते हुए देखता है तो यह सपना एक तरह की चेतावनी देने का ही काम करता है कि आपको अभी कोई नया काम सुरूर नहीं करना चाहिए और अगर कोई सपने में किसी ओस्ट्रिच को भागते हुए देखता है तो यह सपना आपके माइन में चलने वाले उन निगेटिव विचारों की ओर संकेत करता है जो आपको बहुत ज़्यादा परिशान कर रहे हैं जिन से बचने के लिए आपको जीवन में सकारात्मक सोच को अपनाने की जरूरत है और अगर कोई सपने में किसी ओस्ट्रिच को पकड़ लेता है तो तब यह सपना काफी अच्छा माना जाता है जो कि आपकी किसी मनोकामना के जल्द ही पूरा होने की ओर संकेत करता है और अगर कोई सपने में ओस्ट्रिच के अंडे को देखता है तो यह सपना भी काफी अच्छा और शुब माना जाता है जो कि आपकी अभी की सोचे गए प्लान में मिलने वाली सफलता की और ही इशारा करता है तो ये थे सपने में ओस्ट्रिच को देखने से संबंदी कुछ सपने औरों के मतलब